नहीं, ये आमतौर पे आप महसूस करोगे जब आप upsc का, पीसीएस का पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लोगे तो भी आपको अधूरापन लगेगा, क्योंकि ये सिलेबस बहुत डायनामिक है। इस सिलेबस में एक समझ विकसित होती है आपकी समय के साथ। जैसे आपने जब प्रारंभ किया सिलेबस को पढ़ना, तब आपकी समझ का स्तर कुछ और होता है। धीरे धीरे आप जब आपके एक एक सब्जेक्ट कंप्लीट होते जाते हैं, चीज़ों को इतने विस्तार से पढ़ते जाते हो, तो आपकी समझ में परिवर्तन आपको दिखेगा। आपको लगेगा कि यार चेंज हो रहा है, जो समझ मेरी पहले थी और उस समझ में परिवर्तन, और फिर धीरे धीरे समझ आपकी अपग्रेड होती चली जाएगी, पाठ्यक्रम भी कंप्लीट होता चला जाएगा। लेकिन जिस दिन आपने शुरू किया था और जिस दिन आपने पाठ्यक्रम कंप्लीट किया, ज़्यादा में से अधिकांश बच्चों की संख्या वही है जो पूरा सिलेबस नहीं कंप्लीट कर पाती है, जो आयोग ने हूबहू दिया है। काफ़ी बड़ी संख्या में अब बच्चे सिलेबस कंप्लीट भी करने लग गए हैं, ऐसा भी नहीं कि नहीं करते हैं। लेकिन आप खुद सोचिए, जो पहले दिन आप थे और जो आप सिलेबस कंप्लीट करने के बाद बने हैं, उसमें आपके समझ के स्तर में कुछ परिवर्तन आपको दिख रहा है, होगा कि नहीं होगा? तो अब जब आपका पहले क्या था, पहले आपकी समझ यहाँ पे थी, बाद में सिलेबस कंप्लीट किया, पूरा सिलेबस पढ़ा, आपकी समझ यहाँ पे हो गई। अब आप क्या है ना, अब यहाँ पर भी आपको खालीपन सा लग रहा होगा कि यार मैं फिर से एक बार पढ़ लूं, फिर से सारी चीजों को दोहराऊं। क्यों? क्योंकि जब यहाँ पर पहुंचोगे, एग्जाम का स्तर हो सकता है यहाँ पर हो, आपकी तैयारी यहाँ तक हुई है और एग्जाम का स्तर यहाँ तक हुआ है, तो भी आपको खालीपन सा लगेगा। जैसे बहुत सारे लोग क्या करते हैं, आंसर राइटिंग रह जाती है, पूरा सिलेबस कंप्लीट हो जाता है लेकिन आंसर राइटिंग ही नहीं आती है, लिख ही नहीं पा रहे हैं, विचारों को नहीं व्यक्त कर पा रहे हैं। दूसरा, रिवीजन नहीं हुआ तो फैक्ट भूल रहे हैं, चीजें मतलब अब सब कुछ आपके दिमाग में आ चुका है लेकिन अब वो भूल रहा है, वो आपको रिवाइज करना, क्योंकि रिवीजन आपने छोड़ रखा था, रिवीजन नहीं किया। प्री से डर बहुत लास्ट तक बच्चों को लगता रहता है। और मैं ऐसे बहुत सारे बच्चों को जानता हूँ जिनमें से कुछ चयनित भी हुए हैं, कुछ नहीं भी चयनित हुए, जिनमें से सिलेबस उन्होंने कंप्लीट नहीं किया, तीन साल, चार साल, पांच साल, छह साल प्रिपरेशन कर ली, एक साल मान लीजिए संस्थान से किया कहीं से, फिर इसके बाद या तो बीच में छोड़ दिया उसे, या फिर अपना सेल्फ से करते गए, तो वो एक दो तीन चार पांच छह सब्जेक्ट में ही रुक के रह जाते हैं। सोचिए यदि वो सारा कुछ कंप्लीट करें और करने के बाद रिवीजन करें, मैं पहली बात यही कहता हूं कि आप साथ साथ रिवीजन करो, साथ साथ आंसर राइटिंग करते हुए चलो, जब आपको खालीपन कब महसूस नहीं होगा। जैसे आप पहले ही दिन से आपका जो स्तर है, आपने सिलेबस पढ़ना चालू किया, साथ साथ रिवीजन भी चालू कर दो, साथ साथ अभ्यास भी चालू कर दो, मेंस आंसर राइटिंग का, प्रीलिम्स का, इन सब का। तो क्या होगा कि जब आप वहां पहुंच जाओगे तो एक तो एग्जाम के स्तर को मैच कर जाओगे, और फिर एग्जाम दोगे हो जाएगा, लेकिन तब भी मन में एक रहती है कसक कि यार अभी लगता है और करना पड़ेगा, और पढ़ना पड़ेगा, अभी भी कुछ कमी है। ये एग्जाम का यही तो सबसे बड़ी खूबसूरती है इस एग्जाम की कि आपको जब तक अंतिम लिस्ट में नाम नहीं आएगा तब तक आपको भरोसा नहीं होगा, जब तक आपका चयन नहीं होगा तब तक आपकी तैयारी पूरी नहीं होगी। और यदि दुर्भाग्य से आप असफल हो गए तो फिर अगले साल पूरा पढ़ना है, फिर से अगेन पूरा रिवाइज करना है, पूरा फिर से एक बड़ी तपस्या है। सोचिए यदि मान लो दुर्भाग्य से किसी भी चरण से आप बाहर होते हो तो फिर से नई शुरुआत करनी, फिर से आंसर राइटिंग, फिर से पीटी के अभ्यास लगाओगे, फिर से नई करंट अफेयर्स पढ़ोगे, फिर से सारे सब्जेक्ट को रिवाइज करोगे। ठीक है, तो पहले प्रयास में पहले तो पूरा सिलेबस कंप्लीट कर लेना चाहिए बच्चे को, पूरा सिलेबस के साथ साथ आंसर राइटिंग बहुत जबरदस्त कर लेनी चाहिए, प्री का भी अभ्यास कर लेना चाहिए, अपने तरफ से हंड्रेड परसेंट आपको दे लेना चाहिए। फिर जाके बैठोगे तो थोड़ा सा भी लगता है मैंने पूरा प्रयास तो किया। जैसे मान लो तुम आप सी साइट ही छोड़ दोगे, मान लो जीएस तो आपने अच्छी कर ली लेकिन सी साइट में ही काम नहीं किया। यूपीएससी में बहुत बड़ी संख्या में उनकी संख्या ज्यादा है जो हिंदी मीडियम में जीएस बहुत अच्छा है पर सी साइट ही क्वालिफाई नहीं कर पाते, तैंतीस परसेंट ही नहीं आ रहे हैं। फिर तो बस मैं मतलब बेसिक बेसिक चीजें ये अंदर मन में थोड़ा सा रहता है, ऊपा ऊपा चलता रहता है। चलिए विषय वस्तु को प्रारंभ करेंगे आज। स्वतंत्रता के उपरांत भारत की विषय वस्तु में हमें सभी प्रधानमंत्रियों के बारे में और उनके द्वारा क्या-क्या कार्य किए गए इन सब के बारे में डिटेल से पढ़ना है, तो उसको प्रारंभ करते हैं, है ना।